Hello everyone, welcome back to my channel Sushmita SV. मैं सुष्मिता आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ क्लास 10 बायोलॉजी का चैप्टर 1 का अगेन फिर से 10 objective question, very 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 important objective questions आपके लिए लेकर के आई हूँ। इसके पहले ऑलरेडी मैंने जो है कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो है अपलोड किया है मेरे चैनल पे, जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चंस भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। ऐसे ही क्वेश्चन रिपीटेड आया हुआ है, ठीक है, 2023 में लाइक, ठीक है, इस तरीके के 24 में इस तरीके के क्वेश्चंस जो है आए हुए हैं। तो वही क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ, तो वीडियो पे एंड तक ज़रूर बने रहे। एंड जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिए। एंड अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करें। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, मछलियाँ किस अंग से श्वसन करती है? मछलियाँ जो है, जैसे हम श्वसन करते हैं उस तरीके से मछलियाँ भी श्वसन करती है, सांस लेती है। तो मछलियाँ किस अंग से सांस लेती है? फेफड़ों से, ट्रेकिया से, कोशिका झिल्ली से या गिल से? तो आपने बुक में पढ़ा होगा गलफड़ों के द्वारा। तो यहाँ पे आपको कहीं गलफड़े दिख नहीं रहे हैं, आप सोच में पड़ जाओगे भाई किसमें टिक लगाए। तो गलफड़े का मतलब ही क्या होता है? गिल्स, इसको इंग्लिश में गिल्स कहते हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा? मछलियाँ किस अंग से श्वसन करती है? मछलियाँ गिल्स के द्वारा श्वसन करती है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में वृक्क संबंधित है। वृक्क किस चीज से संबंधित है? पोषण से, श्वसन से, उत्सर्जन से या परिवहन से? वृक्क क्या करता है, ठीक है, कौन से चीज से वो संबंधित है? तो वृक्क किससे संबंधित है? उत्सर्जन से। उत्सर्जन तंत्र का एक प्रमुख भाग है वृक्क। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3 है, श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? श्वसन जो है हमारा सांस लेना जो है वो किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? उपचयन, ऊष्माक्षेपी, संयोजन या अपचयन? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऊष्माक्षेपी। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 4 में है, निम्नलिखित में कौन से यंत्र का उपयोग रक्त, रक्तदाब मापने में किया जाता है? तो सबसे पहले तो रक्तदाब का मतलब क्या होता है? रक्तदाब का मतलब होता है ब्लड प्रेशर।
एक टाइम के बाद, लाइक एज होने के बाद आ, क्या होता है कि लोगों में ब्लड प्रेशर, लाइक किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, किसी का ब्लड प्रेशर लो हो जाता है। सुने होंगे high blood pressure, low blood pressure, papa mummy को होगा, तो इस तरीके से होता है। तो इसी को हिंदी में क्या कहते हैं? रक्तदाब। तो उसको लाइक आप देखे होंगे कभी, अगर आप गए होंगे डॉक्टर के पास, तो उनके पास एक यंत्र होता है वो आपके प्रेशर को मापने के लिए, ठीक है। तो उस जो वो जो मशीन है, लाइक जिससे वो मापते हैं रक्तदाब को, ब्लड प्रेशर को, उसको क्या कहते हैं? बैरोमीटर, मैनोमीटर, सिग्मोमैनोमीटर या कुछ भी नहीं, कोई भी नहीं इसमें से। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सिफको, सिफको मैनोमीटर, ठीक है। तो ये जो भी है लाइक ब्लड प्रेशर मापने की जो है यंत्र है, ठीक है, सिफगो मैनोमीटर। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ईस्ट किस वर्ग का एक कोशिकीय जीव है? ईस्ट जो है किस वर्ग का है, कौन से वर्ग का एक कोशिकीय जीव है? तो ये इसका आंसर हो जाएगा जीवाणु। ये जीवाणु वर्ग का एक एक कोशिकीय जीव है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? दही के जमने में निम्नलिखित कौन सी क्रिया होती है? आपके भी घर में कभी मम्मी क्या करती होगी, घर में ही दही जमाती होगी। तो ये जो दही का जो जमना होता है ये कौन सी क्रिया है? ठीक है, अपघटन, प्रकाश संश्लेषण, किण्वन या उत्सर्जन। तो क्या होगा? किण्वन। दही के जमने का, जमने में निम्नलिखित क्रिया होती है, वो होती है किण्वन की क्रिया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन है, पादपों में पाया जाने वाला वृद्धि हार्मोन निम्न में कौन सा है? पादप में एक हार्मोन पाया जाता है, वृद्धि हार्मोन, तो वो कौन सा है? एड्रेनलिन, जिब्रेलिन, इंसुलिन, थायरॉक्सिन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? जिब्रेलिन, ठीक है, पादपों में। ये सारे क्वेश्चन जो भी करवा रही हूँ ना मैं, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये क्वेश्चंस आए हुए हैं, लाइक आपके जो बोर्ड एग्जाम है उसमें वो किसी ना किसी ईयर में आए हुए हैं। तो ये क्वेश्चंस बहुत अच्छे से आप ध्यान से देखते हुए जाइए, माइंड में सेट करते हुए जाइए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। पौधे हरे क्यों होते हैं? पौधे का हरे होने का क्या कारण है? क्या होगा? रंध्र के कारण, क्लोरोफिल के कारण, स्टोमेटा के कारण, लवण के कारण। तो पौधे के हरे होने का क्या कारण है? क्लोरोफिल। पौधे हरे होते हैं क्लोरोफिल के कारण। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, मानव हृदय में कोष्ठों की संख्या कितनी है? मानव का जो हृदय होता है उसमें कितने कोष्ठ होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा फोर, चार कोष्ठ होते हैं हृदय, हृदय में।
नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, क्वेश्चन नंबर टेन, अंतःकोशिकीय पाचन होता है। अंतःकोशिकीय पाचन किसमें होता है? पौधों में, मनुष्य में, तिलचट्टा में या अमीबा में? तो किसमें होगा? अमीबा में। अंतःकोशिकीय पाचन, पाचन किसमें होता है? अमीबा में होता है। तो जिन्होंने, अगेन मैं कहूँगी, जिन्होंने नहीं किया है सब्सक्राइब, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। और आपके लिए जो भी मैं लेकर के आती हूँ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, आपके हेल्प के लिए लेकर के आ रही हूँ। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।